हीमपूर थाना छेत्र के गाउं मुडाला की जंगल में अग्यात महिला का शफ पानी में पड़ा मिला पुलिस ने शफ को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भीजा नजीवबाद छेत्र के गाउं गड़ मलपूर में रास्ते पर बने अवैद निर्माण को उपजलादिकारी और तहसिलदार की नेतत्र में प्रिसाशन ने कराया धुष्ट जलीलपूर खादर छेत्र के गाउं खानपूर में एक नव विवाईता ने फांसी लगा कर की आत्मत्या परीजन ने ससुराल के लोगों पर लगाया दहिच के लिए टॉर्चर करने का आरोप सिवारा बिजली घर पर नहीं हो रहा विदूत उभोगताओं की समस्य का समधान SDO प्रेम सिंग पर उभोगताओं से बुरा वेवार करने का आरोप चांदपूर में राष्टे किसान मजदूर संगठन के कारेकरताओं ने प्रजशन करते हुए उपजलादिकारी को सौपा ग्यापन करने का मूल्य साड़े चार सु रुपे प्रती कुंटल करने की मांग पांच वर्षों से आपके भरोसी का प्रती मैंट्रस्ट लेकर आया है और्थोनिट आयरुवेदिक सीरप ओईल एंड कैप्सूल 100% आयरुवेदिक जड़ी बुटियों से बने और्थोनिट प्रोडक्ट्स आपके जोडों और मस्किलर पेन के लिए सबसे असरदार अब ओल लाइन के साथ आपके नजदी की मेडिकल स्टोर पर भी उपलब्द पांच वर्षों से आपके भरोसी का प्रती मैंट्रस्ट लेकर आया है डायरुवेदिक मेडिसीन 100% आयरुवेदिक जडी बुटियों के मिश्रन से बना डायरुट्रस्ट आपके डायरुटिस को करेगा पुरी तरीके से कंट्रोल मैंट्रस्ट फार्मा के सभी प्रोड़ेक्ट्स की डिस्टिबिटर्शिप लेने के लिए कॉंटेक्ट करे लगतार भढ़ रही बाल विक्षा ब्रती को देखते हुए संबल में आबासी सोसाइटी निपुलिच अधिकारी को सौपा ग्यापन बाल विक्षा ब्रती पर लोग लगाने की मांग विश्व हिर्द्य दिवस के अपसर पर मंडल के हिर्द्य रोग विशेशग्य डॉक्टर जेपी शर्मा से अभी तक न्यूस चैनल के समवाद दाताने की बातचीत डॉक्टर जेपी शर्मा ने बताए हिर्द्य रोग समस्याओ से शुटकारा पाने के उपाए अफजलगट छेत्र के गाउं दुली चन्दपुर में किया गया भगवत कथा काशो भारम भगवत कथा से पूर महिलाओं ने निकाली कलश यात्रा धांपुर तहसिल छेत्र के गाउं पाडली बसेडा उम्री खदाना में लगतार चोरी की घटनाओं को अंजाम दे रही चोर एक सप्था के भीतर 15 से 20 स्टार्टर होई चोरी नगीना थाने में तहनात किराइम इस्पेक्टर विने कुमार का इस्ताना अंतरण होने पर थाना परिसर में किया गया विदाही समारों का आयोचन अब आपका अभी तक चैनल कभी भी कहीं भी देश्विदे और अपने जिले से जुड़े रहने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए यूट्यूब पर लॉगिन करिए अभी तक चैनल को सर्च कर सब्सक्राइब कीजिए और जुड़े रहे अपने जिले की खबरों के साथ